नमस्कार दोस्तों, मैं ROHIT SHUKLA एक बार फिर से आपसे का स्वागत करता हूं GAYATRIeducationclasses में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम प्रिपरेशन कर रहे हैं CSIR NET JRF Mathematical Science की और हमारा सब्जेक्ट है complex analysis. तैयारी है 2023 और 24 की, लेक्चर नंबर 7। जरूरी सूचना, जिन्हें भी हमें हमारा ये पूरा कोर्स चाहिए वो हमारा GAYATRIeducationclasses का ऑफिशियल ऐप डाउनलोड कर सकते हैं play store से। play store में जाके पूरा नाम टाइप करिएगा GAYATRIeducationclasses, आपको वो सेकंड या फर्स्ट पोजीशन पे ही वहाँ पे मिल जाएगा, उसको डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ से आप इन लेक्चर्स को परचेस कर सकते हैं जो इनके पेड वाले हैं, और वहाँ से आप इसका आनंद ले सकते हैं। और उनके लिए जिन्हें play store में नहीं सर्च हो पा रहा है तो आप अच्छे जानते हैं कि यूट्यूब के हर वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है, उस डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे आपको ऐप की लिंक मिल जाएगी। ठीक, अच्छा, आज हम फिर से आगे क्वेश्चंस पे बात करते हैं, है ना, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जैसे कि आपके सामने पहला क्वेश्चन ये रहा जो लिखा हुआ है। क्या है क्वेश्चन है, देखिए पढ़ रहा हूं मैं आपके लिए। The value of real 1 plus I tan theta by two upon में 1 minus I tan theta by two की वैल्यू क्या होगी? साइन थीटा बाई टू होगी, कॉस थीटा होगी, कॉस थीटा बाई टू होगी कि साइन थीटा होगी। अब जैसा कि हम हर क्वेश्चन को, है ना, ये आए हुए क्वेश्चंस हैं, है ना, हर किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं, ताकि आपको समझ में आए कि क्या करना है। लेकिन हम साथ ही साथ में इसके कॉन्सेप्ट्स पे भी बात करते जा रहे हैं। तो देखिए इस पे जो कॉन्सेप्ट यूज होने वाला है उस पे चर्चा कर लेते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट, आप सबने नाम सुना होगा उसका, ठीक, उसका नाम है polar form of complex number, polar form of complex number. ठीक, होप सो आपको ये कलर दिखाई दे रहा होगा। ठीक, कैमरामैन से पूछ लेते हैं, कैमरामैन ये कलर विजुअल है। चलिए देखिए, polar form of complex number. अब हमें याद है कि किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर z को, है ना, मैं सारी बातें बता चुका हूं पिछले लेक्चर से, याद से देख के आइएगा, किस रूप में लिखा जा सकता है, x कॉमा y के रूप में रिप्रेजेंट किया जा सकता है। और इसे और कैसे लिखा जाता था, याद होगा, x प्लस आई वाई, ये बात आपको याद होगी। जहां पे यदि हम आपसे बोलते थे कि real part of complex number बता दीजिए तो हम x बोला करते थे, और यदि हम बोलते थे कि imaginary part of complex number बता दीजिए तो हम क्या बोलते थे, y बोलते थे। ये सारी बातें हमने की हुई हैं, ठीक। और इसका डायग्राम कैसे बना होता था कि सर हम इसको आ, क्योंकि इसमें दो वेरिएबल्स हुआ करते थे तो हम इसको कॉम्प्लेक्स प्लेन या फिर आर्गेंड प्लेन, इसको क्या बुलाया करते थे, हम इसको बुलाते थे कॉम्प्लेक्स प्लेन या फिर और क्या नाम देते थे इसको, आर्गेंड प्लेन। ये सारी बातें आपको याद है, ठीक। आर्गेंड प्लेन बुलाते थे, जहां पे हम इसको एक्स एक्सिस ना बुला के इसका एक हमने नाम रखा था रियल एक्सिस नाम रखा था, और इसका नाम हमने वाई एक्सिस ना रख के क्या नाम रखा था, इमेजिनरी एक्सिस रखा था।
ठीक, इमेजिनरी एक्सिस में सारे वो नंबर होते हैं जिनमें आयोटा का मल्टीप्लाई होता है, और रियल एक्सिस में सारे वो नंबर होते हैं जिनमें आयोटा का मल्टीप्लाई नहीं होता है। ठीक, पूरा ये कॉम्प्लेक्स प्लेन हमारे सिंपल टू डी प्लेन की तरह काम करता है, जहां पे यदि ये कोई पॉइंट है जो जाहिर सी बात है एक्स एक्सिस में कुछ एक्स दे रहा होगा, वाई एक्सिस में कुछ वाई ले रहा होगा, इस कोऑर्डिनेट को एक्स कॉमा वाई बोलते थे और ये हमारा होता था कॉम्प्लेक्स नंबर जेड। यानी कि हर कॉम्प्लेक्स नंबर एक्चुअली में एक पॉइंट को रिप्रेजेंट किया करता था। लेकिन आज हमें जो बात करनी है वो किसकी बात करनी है, polar form of complex number. तो सर ये कौन सा फॉर्म है? इस फॉर्म की यदि बात की जाए तो ये जो फॉर्म है इस फॉर्म को हम बुलाते हैं cartesian form. ये कौन सा फॉर्म कहलाता है? Cartesian form of a complex number. अच्छा, धीरे धीरे आपको समझ में आएगा कि क्यों हम कॉम्प्लेक्स नंबर के दूसरे दूसरे फॉर्म्स पे बात कर रहे हैं। क्या है ना, x प्लस आई वाई उतना ज़्यादा क्या बोलते हैं कारगर नहीं है जितना इसका पोलर फॉर्म। और पोलर फॉर्म के बाद एक और फॉर्म हमें पढ़ना है, वो है euler form, क्योंकि euler form से ही आपका जो हमने अभी क्वेश्चन लिया था, कौन सा वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन, इसको बिना euler form के सॉल्व करना पॉसिबल नहीं है। ठीक, अब देखिए cartesian form है, तो अब हम बात करने जा रहे हैं किसकी बेटे, पोलर फॉर्म में। तो हमने क्या बोला कि किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर को, किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर को यदि ये आपका कॉम्प्लेक्स नंबर है, ये आपका कॉम्प्लेक्स नंबर है, तो ज़रूरी नहीं है कि x से डिस्टेंस पता हो और y से डिस्टेंस पता हो, सिर्फ आप तभी लोकेट कर सकते हैं। आप इस पॉइंट को एक और तरीके से लोकेट कर सकते हैं, यदि आपको यहाँ से लेके यहाँ तक की इसकी डिस्टेंस पता चल जाए, यदि आपको यहाँ से लेके यहाँ तक की इसकी क्या पता चल जाए डिस्टेंस, और आपको रोटेशन पता चल जाए, यानी कि इसका क्या पता चल जाए थीटा, जिसको हम एम्पलीट्यूड भी बुलाते हैं। ठीक, यदि आपको ये डिस्टेंस मिल जाए, याद होगा इस डिस्टेंस को हम मॉड z बोलते थे। यदि ये हमारा पॉइंट z है जिसको हम x कॉमा y लिखते हैं, तो ये हमारा पूरा का पूरा क्या कहलाता है, मॉड z कहलाता है, यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस। और ये जो रोटेशन है ये कितना है, थीटा। इन दो की मदद से भी आप इस पॉइंट z को लोकेट कर सकते हैं। तो हमारा काम वही है कि हम z को, हम z को, अच्छा एक चीज और, मॉड z को क्या लिखेंगे हम, r। मॉड z को क्या लिखेंगे, r। और मेरे ख्याल से सबको याद होगा कैसे निकाला जाता था मॉड z, कि यदि सर z बराबर होता था x प्लस आई वाई, तो मॉड z निकालने का तरीका क्या होता था सर, रियल पार्ट का स्क्वायर कर दीजिए और इमेजिनरी पार्ट के का भी क्या कर दीजिए, स्क्वायर कर दीजिए। ये हमारा क्या कहलाता था, मॉड z कहलाता था, जिसको आज से हम लोग क्या बुलाने वाले हैं, r। ये हमारा क्या हो जाएगा, r, यानी कि मॉड z का एक नया नाम रख दिया है r। फॉर्मूला वही square root of x square plus y square, यानी कि रियल पार्ट का स्क्वायर और इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर। मैंने आपको ये लिखना भी सिखाया था, फिर भी मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ कि यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, रियल पार्ट ऑफ z का स्क्वायर और plus imaginary part of z का होल स्क्वायर। ठीक, ये उसका फॉर्मूला हो गया r का। अच्छा, थीटा कैसे निकालते थे, याद होगा सर थीटा निकालने का तरीका होता था टेन इनवर्स मॉड के अंदर y by x, जहां पे y और x आप जानते हो कहां से आने वाला है, ये रहे x और y। दूसरी चीज, यदि इतना है तो यहाँ पे कौन सा सिस्टम काम करता था, क्वाड्रेंट सिस्टम। जाके वीडियोस देख लीजिएगा कौन सा सिस्टम, क्वाड्रेंट सिस्टम। क्योंकि हमने मॉड्यूलस लिया इसलिए हमें इसके लिए क्या बनाना पड़ा था, क्वाड्रेंट सिस्टम बनाना पड़ा था। क्वाड्रेंट सिस्टम में आपको अच्छे से पता है कि यदि यहाँ कोई एंगल है फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो हम सिर्फ थीटा लेते थे, यदि सेकंड क्वाड्रेंट में कोई एंगल है तो हम क्या करते थे, इसको पाई माइनस थीटा लेते थे, याद होगा, ठीक, ये वाला एंगल पाई माइनस थीटा। यदि थर्ड क्वाड्रेंट में कोई एंगल है तो हम इसको क्या लेते थे, माइनस पाई प्लस थीटा, ठीक, याद होगा। इसका क्या करना है, ये माइनस कॉमन लोगे तो ये एक्चुअली में पाई माइनस थीटा ही कहलाएगा। देखो पाई माइनस थीटा, बस वो क्या है, नेगेटिव है क्योंकि इधर से ले रहे हैं, क्योंकि लाइन के रूप में काम करता है। और यदि ये वाला एंगल ले रहे हैं तो सिर्फ कितना लिख देते, माइनस थीटा, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। ये आपका रियल एक्सिस हो जाता था, मैं अभी एक्स लिख दे रहा हूँ, और ये आपका इमेजिन एक्सिस, इसको मैं क्या लिख रहा हूँ, वाई, ठीक। ये हमने पढ़ा है, आप पिछले वीडियोस यहाँ से देख के आए। तो हम बात करने वाले हैं किसकी, polar representation की। polar representation में हमें क्या चाहिए, एक थीटा चाहिए और एक आर चाहिए। अब जरा देखिएगा थीटा कैसे मिलेगा। जिस दिन मैं ये वाला पॉइंट यहाँ पे ड्रॉप करूंगा, परपेंडिकुलर यहाँ पे ड्रॉप करूंगा, तो आप सब बोलेंगे कि ये जो डिस्टेंस है, है ना, ये जो हाइट है ये कितनी है, वाई है, और यहाँ से लेके यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो कितनी है, एक्स है। क्या इतनी बात सबको पता है? यदि इतनी बात सबको पता है तो आपको खुद ही सोचना चाहिए कि मैं यहाँ पे लिखने वाला हूँ साइन थीटा। मैं क्या लिखने वाला हूँ, साइन थीटा। साइन थीटा को हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनस। इस डायग्राम के जरिए बताइए परपेंडिकुलर क्या दिख रहा है, वाई, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा वाई। हाइपोटेनस क्या दिख रहा है, देखिए ये हाइपोटेनस, हाइपोटेनस क्या क्या है, मॉड जेड, मॉड जेड को हम क्या लिख सकते हैं, आर, तो ये मेरे लिए क्या हो गया, आर। तो यानी कि यहां से यदि बात की जाए तो मेरे पास साइन थीटा बराबर कितना है, y बाय are. तो मैं यहाँ से y की यदि वैल्यू निकालूं, यदि यहाँ से y की वैल्यू निकालूं तो कितनी मिलेगी मुझे, r sine theta. कितनी मिलेगी, r sine theta. और सेम वे में यदि मैं बात करूं किसकी, कॉस थीटा, जो कि होता है कितना, बेस बाय हाइपोटेनस। तो बताइए बेस कितना हमारे पास, बेस है हमारे पास x, तो यदि x है तो मैं यहाँ पे लिखूंगा x बाय और हाइपोटेनस अगेन अभी कितना है, r है। यदि इतना है तो बताइए क्या मिलेगा मुझे, कि मुझे कॉस थीटा बराबर x बाय are मिला है, जहां से मुझे x की वैल्यू क्या मिल जाएगी, ये मिल जाएगी r इधर मल्टीप्लाई होगा r cos theta, ठीक। तो मुझे x और y मिल गया। सर x और y मिलने से क्या फायदा हुआ, x और y मिलने से फायदा हुआ कि ये आप देख पा रहे हैं z, इस z को अब कैसे लिखा जा सकता है, x की जगह मैं क्या लिखूंगा बताइए, x की जगह मैं लिखूंगा r cos theta और y की जगह मैं क्या लिखूंगा, r sin theta, ठीक। इतनी बात समझ में आ गई। सेम बात यदि और उसको आगे बढ़ाया जाए तो उसको आगे बढ़ाने का मतलब है कि मैं लिखूंगा r cos theta और plus I r sine theta. इतनी बात समझ में आ गई। ये हम किसको लिख रहे हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर z को, कॉम्प्लेक्स नंबर z को। और यदि r कॉमन ले लूंगा तो ये क्या हो जाएगा, cos theta plus i sine theta. Cameraman से पूछ लेते हैं क्या यहाँ तक का विजिबल है सभी को, नीचे तक का सबको दिखाई दे रहा है। चलिए देखिए, क्या लगता है ये समझ में आई? इस रिप्रेजेंटेशन को जो मैंने लिखा है, इस रिप्रेजेंटेशन को ही polar representation of a complex number कहा जाता है। ठीक, तो ये जो था ये cartesian form है, तो ये कौन सा फॉर्म है? Polar form. कौन सा फॉर्म है? Polar form. अच्छा, cartesian form और polar form में अंतर क्या आया कि यहाँ पे जो z था यहाँ पे x और y के रूप में लिखा जा सकता था, यहाँ पे r और थीटा के रूप में रिप्रेजेंट किया जाता है। तो बस इतना अंतर आता है किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर को दो तरीकों से लिखने में। यदि यहाँ पे आप सिर्फ x और y इस्तेमाल कर रहे हैं, कोऑर्डिनेट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ये आपका cartesian form कहलाता है। और यदि आप r यानी कि डिस्टेंस, थीटा यानी कि रोटेशन का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ये आपका polar form कहलाता है, polar form of a complex number. ठीक, मेरे ख्याल से मैंने इतनी बात क्लियर कर दी है, इसमें किसी को दिक्कत आई नहीं होगी। आर निकालने का तरीका आपको अच्छे से पता है क्या है, रियल पार्ट ऑफ जेड का square plus imaginary part of Z का स्क्वायर। थीटा निकालना भी आपको पता है, पिछले लेक्चर्स देख के आइए, नहीं देखे हैं आप तो फिर भी मैंने यहाँ पे शॉर्टकट में आपको बता दिया है। अब लेकिन इससे क्या होगा, अब जरा देखिएगा, यदि मैं बोलता हूँ, है ना, ये एक क्वेश्चन है जो अपन ने पिछले लेक्चर में किया था, आज इसको हम शॉर्ट ट्रिक से करने वाले हैं। मैं यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन बताने वाला हूँ। कौन सा क्वेश्चन है देखिए, यहाँ पे लिख लेते हैं ना, यहाँ पे लिख लेते हैं, यहीं पे क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा इसी बहाने। देखिए, यदि हम लिख रहे हैं कि हमारे पास मान लीजिए एक है आयोटा, क्या है आयोटा, बताइए आयोटा को polar form में कैसे लिखा जाएगा। तो पहले मैं आपको इसका cartesian form, इसको पहली बात तो सर मैं आयोटा को लिख सकता हूं कैसे, जीरो प्लस वन आयोटा लिख सकता हूं, जीरो प्लस वन आयोटा, यानी कि ये मेरे लिए क्या है, एक कॉम्प्लेक्स नंबर है। तो आयोटा भी क्या है, एक कॉम्प्लेक्स नंबर है। इमेजिनरी नंबर भी क्या होते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर। रियल नंबर्स भी क्या होते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर। यदि ऐसा है तो ये मेरे लिए एक्स का रोल निभा रहा है और ये मेरे लिए वाई का रोल निभा रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं। और अभी अभी हमने कौन सा फॉर्म पढ़ा है, अभी अभी हमने polar form पढ़ा है, जो कि कैसे लिखा जाता है, मॉड जेड बराबर आर, और यहाँ पे क्या लिखा होता था, cos theta plus i sine theta. ये हमारा कौन सा फॉर्म होता था, polar form होता था। तो अब बताइए क्या लगता है मैं आर निकाल सकता हूँ? हाँ, आर निकालने का मतलब है क्या निकालना है, mod of z. Mod of z निकालने का मतलब है एक्स का भी कर दो स्क्वायर और वाई का भी क्या कर दो स्क्वायर। एक्स को ही कहा कहा जाता है रियल पार्ट ऑफ जेड और वाई को क्या कहा जाता है इमेजिनरी पार्ट ऑफ जेड। यदि ऐसा है तो बताइए क्या करूंगा मैं, मैं यहाँ पे लिखूंगा जीरो का स्क्वायर और क्या लिखूंगा वन का स्क्वायर। जब मैं इसको सॉल्व कर लूंगा तो आप अच्छे जानते हैं सर ये zero plus one which is nothing square root of one, और मेरे को आंसर कितना मिल जाएगा वन। तो आर की वैल्यू मेरे पास बेसिकली कितनी आ गई है, वन आ गई है। ठीक, आर इज इक्वल टू कितना आ गया मेरे पास, वन आ गया। अब सर थीटा भी तो चाहिए, तो देखें थीटा पे भी बात कर लेते हैं। थीटा पे मैं यहाँ पे बात कर दे रहा हूँ, ये आपके पास याद होगा ये रियल एक्सिस है और ये इमेजिनरी एक्सिस है। बताइए ये जीरो आयोटा होगा यहाँ पे बीच में, यहाँ पे कौन सा पॉइंट होगा, वन आयोटा, फिर टू आयोटा, थ्री आयोटा। पर हमें सिर्फ क्या चाहिए, आयोटा। आयोटा यानी कौन सा आयोटा, वन आयोटा। तो वन आयोटा यहाँ पे होगा। यहाँ से लेके यहाँ तक का एंगल कितना मैंने आप लोग को सिखाया है, पाई बाई टू। तो ये एंगल कितना आ गया, पाई बाई टू, यानी कि थीटा कितना मिल चुका है, पाई बाई टू मिल चुका है। तो भैया थीटा हमारे पास है ना, ये polar form है, polar form, तो थीटा हमारे पास कितना आ चुका है, पाई बाय टू आ चुका है। अब देखिए जैसे ही वैल्यू रखेंगे तो मॉड जेड बराबर आर की जाए कितना, वन, और ये कितना हो जाएगा cos theta plus i sine. अब थीटा के लिए क्या रख दूं, पाई बाय टू, और यहाँ पे भी क्या रख दूं, साइन पाई बाय टू। तो देखिए ये लिख के दिखा दिया आपने कॉम्प्लेक्स नंबर आयोटा को। कहने का मतलब ये है कि आप इसको क्या बोल रहे हैं, क्या लिखा हुआ है, आयोटा। सर कैसे लिखा है, जरा देखिए साइन 90 कितना होता है, साइन 90 वन होता है, साइन 91 होता है वन इंटू आयोटा आयोटा, और कॉस 90 कितना हो जाएगा, जीरो, वन का मल्टीप्लाई इसमें होगा तो ये जीरो ही रहेगा, इसमें मल्टीप्लाई रहेगा तो ये आयोटा रहेगा, यानी कि फाइनल आपको क्या मिल जाएगा, आयोटा। तो आयोटा को लिखने का एक तो ये तरीका था जीरो प्लस वन आयोटा, दूसरा तरीका आपने ये सामने लिखा हुआ है किस तरीके से, one into cos pi by two plus i sine pi by two. अब इसका भी हमने एक शॉर्टकट मेथड निकाली। कौन सी मेथड, शॉर्टकट मेथड, कि आप किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर को कैसे लिख सकते हैं। यहाँ पे मॉड जेड है ना, एक मिनट, मॉड जेड और ये ठीक याद है ना, इसको मॉड जेड पढ़ते थे, और ये जो कॉस का सी है इसको लिख दिया सी, उसके बाद ये क्या पढ़ रहा है आई, उसके बाद ये क्या पढ़ता है एस, ठीक, और फिर ये दोनों थीटा सेम होते हैं तो क्या लिख दिया थीटा। तो ये लिखा जाता है शॉर्टकट वे में, ठीक, शॉर्टकट वे में आपको दिख गया होगा मॉड जेड सिस थीटा, यानी कि आयोटा को लिखने का तरीका क्या है, one C I S pi by two. नहीं आई बात समझ में, इस तरीके से भी आयोटा को लिखा जा सकता है। अच्छा, अब इस क्वेश्चन को हमने पिछली बार थोड़ा लेंदी मेथड से किया था, मैंने आपको बोला एक फॉर्म और हमें पढ़ना है, उस फॉर्म का नाम है euler form. कौन सा फॉर्म है, euler form. तो देखिए उस पर भी चर्चा कर लेते हैं ताकि पिछला क्वेश्चन भी हो जाए। दोनों क्वेश्चन euler form से हो जाएंगे बेटे। euler form, euler form ये बोलता है कि किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर z को, किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर z को इस तरीके से लिखा जा सकता है मॉड z e की पावर आई थीटा, ठीक। इसने और छोटा कर दिया, इस चीज ने क्या कर दिया, और छोटा कर दिया। सिस पाई बाय टू से भी ज्यादा छोटा क्या हो गया, मॉड z e की पावर आई थीटा। अब बताइएगा यदि मैं बात करूं आयोटा, आयोटा, आयोटा को मुझे इस तरीके से लिख के दिखाना है तो कैसे लिखूंगा sir, mod z, mod z कितना आयोटा का वो निकला हुआ है, वन लिखा हुआ है, तो ये मैंने लिख दिया यहाँ पे कितना, वन, ठीक, कोई दिक्कत तो नहीं। इसी को हम मॉड जेड बुलाते हैं, मॉड जेड चल रहा है ये, है ना, ये मॉड जेड है।
अच्छा, फिर ये ई की पावर आई और थीटा कितना है, पाई बाय टू, कोई दिक्कत तो नहीं। तो आयोटा को बेसिकली यदि वन का मल्टीप्लाई होगा तो क्या लिख सकते हैं, सिर्फ आई की पावर पाई बाय टू, ठीक। तो आयोटा को देखिए कितने तरीके से लिख पाए सर। पहली बात आयोटा को हम लिख पाए zero plus one iota. Sir iota को हम लिख पाए कितना, one into cos pi by two plus i sine pi by two sir, ठीक। और क्या लिख पाए सर, आयोटा को हम इसी का शॉर्टकट मेथड लिख रहा हूँ, वन सी आई एस है ना, ये वन लिखा है, वन सी आई एस और यहाँ पे कितना पाई बाई टू। और एक और फॉर्म क्या लिख पाए, आयोटा बराबर यहाँ पे लिख पाए वन इंटू ई की power i pi by two. देख पा रहे हैं आप आयोटा को ही कितने तरीकों से लिखा जा पा रहा है। सबसे आसान तरीका कौन सा वाला हो गया, ये वाला तरीका। सर क्यों, अब बताते हैं। इस क्वेश्चन को हमने पिछले लेक्चर में किया था, नहीं देखा है तो देख के आइएगा। हमने क्या किया था, हमें निकालना था आयोटा की पावर, आयोटा क्या होता है, तो अब जरा डायरेक्ट बताइएगा, नीचे वाले आयोटा को मैं क्या लिख सकता हूँ, iota can be written as e की पावर आई पाई बाई टू। तो ये देखो मैं आयोटा की जगह क्या लिखूंगा, ई की पावर आई और यहाँ पे पाई बाई टू, और ऊपर में क्या चढ़ा है, आयोटा। और हमने छोटी क्लासेस में सीखा है कि ए की पावर एम और होल पावर एन है तो दोनों पावर मल्टीप्लाई हो जाते हैं, एम इंटू एन हो जाते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही मल्टीप्लाई होगा तो ई की पावर आयोटा स्क्वायर हो जाएगा, ये दोनों मल्टीप्लाई होंगे जब, और ये साथ में क्या चल रहा है, पाई बाय टू चल रहा है। यदि ऐसा है तो बताइए आयोटा स्क्वायर कितना होता है, माइनस वन, और ये कितना चल रहा है, पाई बाई टू, जो कि मुझे आंसर दे देगा ई की power minus pi by two, और हमारा आंसर था डी ई की पावर माइनस पाई बाई टू। तो देखिए कितने शॉर्टेस्ट वे में हो गया, कितने शॉर्टेस्ट वे में ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। आप देख पा रहे हैं euler form का तरीका देख पा रहे हैं। euler form ने पिछले वाले क्वेश्चन को ही बड़ी आसानी से चुटकियों में हल कर दिया, क्योंकि ये इतना लंबा लिखना चौड़ा है ना, इससे अच्छा आसान तरीका ये था। ठीक, अब जो क्वेश्चन हमारा था उस पर बात कर लेते हैं। तो चलिए ये रहा हमारा क्वेश्चन, इस पे हमें बात करनी है। अच्छा एक चीज और, बेसिकली आपको याद होगा कि यदि ये है साइन है और अपॉन में कॉस है, ठीक, इसको हम लिखते थे टेन। नहीं आई बात समझ में, मैंने ऐसा क्यों ब्रैकेट बनाया कि यहाँ पे जो एंगल सब्स्टिट्यूट होगा वही एंगल यहाँ पे होना चाहिए और वही एंगल यहाँ पे होना चाहिए। यानी कि कल को यदि मैं लिख रहा हूँ टेन और यहाँ पे डाल रहा हूँ थीटा, तो ये हो जाएगा कितना, साइन थीटा, और ये भी कितना हो जाएगा कॉस थीटा। यानी कि कल को यदि मैं डाल रहा हूँ इस जगह कितना थीटा बाई टू, तो ये कितना हो जाएगा बेटे साइन थीटा बाई टू, और ये कितना हो जाएगा कॉस थीटा बाई टू। मेरे ख्याल से इतनी बात समझ में आई है। ठीक, तो वही काम हम यहाँ पे करने वाले हैं। यदि मैं इसको सॉल्व करूँ, है ना, मैं इसको आपके लिए सॉल्व कर रहा हूँ। देखिए ये लिखा हुआ है, पहले इस चीज़ को सॉल्व करते हैं। क्या कि सर रियल पार्ट ऑफ अंदर वाली चीज़ को मैं क्या लिख सकता हूँ, one plus iota tan theta by two can be written as, ये लिखा हुआ है tan theta by two can be written as sine theta by two by cos theta by two. तो ये मैंने लिख दिया यहाँ पे sine theta by two upon में कितना Cos theta by two. पूरे के नीचे क्या चल रहा है, वन माइनस आयोटा, इसको भी चेंज कर रहा हूं मैं, कितना sine theta by two upon में कितना कॉस थीटा बाय टू। क्या इतनी बात समझ में आई? और ये मैंने ब्रैकेट को क्या कर दिया, क्लोज कर दिया। एलसीएम लेंगे यहाँ पे, है ना, एलसीएम लेंगे। एलसीएम लेते ही क्या दिखाई देगा, ये दिखाई देगा हमें cos theta by two plus i sine theta by two, ठीक, और पूरे के अपॉन में क्या चल रहा है, कॉस थीटा बाय टू। और ऐसे ही नीचे एलसीएम ले रहे हैं तो क्या दिखाई दे रहा है, cos theta by two minus का i sine theta by two और पूरे के नीचे cos theta by two. Cos theta by two से कॉस थीटा बाय टू क्या हो गए, कैंसिल हो गए। तो रियल पार्ट ऑफ हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है cos theta by two plus i sine theta by two, और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, cos theta by two minus का i sine theta by two. अब देखिए यहाँ पे कई लोग को दिक्कत होने वाली है। क्या दिक्कत होने वाली है, जरा अंदर जरा ध्यान से देखिए। हमने एक तरीका अभी अभी सीखा था क्या, कि यदि कहीं पे लिखा हुआ है ये मॉड जेड है ना, मॉड जेड को ही हम क्या बोलते थे, आर, ये आर होता था, फिर ब्रैकेट में cos theta plus i sine theta होता था। लेकिन यदि कहीं पे सिर्फ इतना लिखा हुआ है, कितना, cos theta plus i sine theta, कहीं पे यदि इतना लिखा हुआ है, यानी कि उसका आर कितना हो गया होगा, उसका आर कितना हो गया होगा, वन। इतनी बात समझ में आ रही है। अच्छा, इस चीज को ये कॉम्प्लेक्स नंबर का polar form है, यदि इसी चीज को euler form में लिखें तो क्या लिखेंगे सर, इसको लिखेंगे वन, है ना, मॉड जेड वहां भी रहता है, और ई की पावर क्या लिखूंगा, आई थीटा, याद है, यानी कि इस चीज को ऐसे लिखा जा सकता है। तो सेम वे में बताइए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, मैं यदि इसको चेंज करूंगा तो रियल, और बताइएगा इसका यहाँ पे सर मॉड्यूलस इसके बाहर में कुछ भी लिखा नहीं है तो हम क्या ले लेंगे, वन। यदि वन है तो मैं इसको क्या लिखूंगा, वन इंटू ई की पावर और आई, और यहाँ पे एंगल लिखते थे तो इन दोनों का एंगल कितना है, थीटा बाय टू, तो यहाँ पे भी एंगल कितना चढ़ा दूंगा, थीटा बाय टू। नीचे बड़ी दिक्कत आती है लोगों को। तो देखिए सर स्टैंडर्ड फॉर्म में, स्टैंडर्ड फॉर्म में ये कौन सा फॉर्म कहलाता है, polar form का स्टैंडर्ड फॉर्म। कौन सा फॉर्म है, standard form. Sir standard form में तो बीच में क्या होता है, प्लस होता है सर, बीच में प्लस, पर सर यहाँ पे बीच में क्या है, माइनस। तो देखिए आपको याद होगा कि कॉस माइनस थीटा एक्चुअली में कितना होता है, कॉस थीटा होता है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, सिर्फ कॉस थीटा बाई टू, तो मैं यहाँ पे थीटा बाई टू और यहाँ पे भी क्या चल रहा हूँ, थीटा बाई टू। तो कॉस थीटा बाई टू किसके इक्वल हो जाएगा, cos minus theta by two के। अच्छा दूसरी बात, यदि कहीं पे लिखा हुआ है कितना, साइन माइनस का थीटा बाई टू, तो उसको लिखा जाता था माइनस का साइन थीटा बाई टू। नहीं आई बात समझ में? तो यदि इस माइनस साइन को वापस इस एंगल के अंदर डाल दूं तो बात सेम ही रहेगी, और इसके पास माइनस साइन नहीं है तो माइनस साइन लगा सकता हूं, क्योंकि कॉस है जो माइनस साइन को क्या कर देता है, निकल जाता है ना। ऐसा है तो इसको बताओ क्या लिखा जा सकता है सर, इसको यहाँ पे मैं रीअरेंज करके लिख दे रहा हूँ, देखिए आप लोगों के लिए क्या है ये, Cos theta by two plus i sine theta by two, ठीक, ये लिखा हुआ है, है ना, ये रियल चल रहा है इसका। अपॉन में इसको मैं लिख रहा हूँ कॉस, यहाँ पे लिख रहा हूँ माइनस थीटा बाई टू, बीच में क्या लगा रहा हूँ प्लस, इसका माइनस साइन इसी को दे दिया, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आई साइन माइनस का थीटा बाई टू। क्या लगता है एंगल सेम हो गया कि नहीं हो गया? और इसका भी मॉड्यूलस वन है, इसके बाहरी मॉड्यूलस वन है, इसके बाहरी मॉड्यूलस कितना है वन। तो बताइए कितना आ जाएगा, वन इंटू ई की पावर आई और एंगल कितना लिखूंगा माइनस का theta by two. Hope so इतनी बात समझ में आई होगी। euler form में बदल दिया, polar form को हमने कैसे बदल दिया, euler form में। सर इससे क्या होगा बता रहे हैं, इससे आपको बड़ा फायदा होने वाला है। देखिए यहाँ पे ये वन का तो कोई मतलब है नहीं। अच्छा यदि ऐसा है ये पावर ऊपर आएगी, देखो मैं लिख दे रहा हूँ ई की पावर यहाँ पे कितना है आई थीटा बाई टू, और ये हो जाएगा ई की power minus i theta by two. छोटी क्लासेस में हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था, वो फॉर्मूला क्या था कि ए की पावर यदि माइनस एन है तो वन अपॉन ए की पावर एन हो जाता था, नीचे जाए, और यदि क्या है भैया वन अपॉन ए की पावर माइनस एन है तो ऊपर आएगा तो क्या हो जाएगा ए की पावर एन, पॉजिटिव पावर हो जाएगी। तो ये हो जाएगा ई की power i theta by two और इंटू में ई की पावर आई, ये भी कितना हो जाएगा theta by two. Base same है तो पावर क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है। तो ये लिखेंगे ई की power i theta by two plus i theta by two, है कि नहीं। यदि ऐसा तो ये प्लस हो जाएगा तो ई की पावर आई कितना हो जाएगा टू थीटा बाय टू, है ना। अरे theta by two plus theta by two कितना, टू थीटा बाय टू और आई का मल्टीप्लाई, टू से टू देखिए क्या हो जाएगा कैंसिल, तो बचेगा सिर्फ कितना ई की पावर आई थीटा। कितना बचेगा ई की पावर आई थीटा। सर इससे क्या होगा, देखिए हमने यहाँ पे लिखा हुआ ई की पावर आई थीटा को कैसे लिखा जा सकता है, ई की पावर आई थीटा को कैसे लिखा जा सकता है, इस तरीके से लिखा जा सकता है, दिख रहा होगा। इसके आगे मैं क्या मान लूंगा वन, इसके आगे क्या मान लूंगा वन। यदि ऐसा है तो ई की पावर आई थीटा को इस तरीके से लिखा जा सकता है, कोई दिक्कत तो नहीं है। ये होता है रियल पार्ट ऑफ जेड और ये होता है इमेजिनरी पार्ट ऑफ जेड। क्या याद आ रहा है? इसी चीज को रियल पार्ट ऑफ जेड बोला जाता है, इस चीज को इमेजिनरी पार्ट ऑफ जेड बोला जाता है। तो बताइए रियल पार्ट ऑफ जेड कितना है, कॉस थीटा। तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा बी, आंसर कितना हो जाएगा कॉस थीटा। ठीक, याद रखिएगा, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ जिन्हें ये नहीं पता है, कहाँ लिख दें, z बराबर यदि दिखा है मॉड z और ब्रैकेट के अंदर cos theta plus i sine theta, तो हम रियल पार्ट ऑफ z को अब क्या लिखते हैं, कॉस थीटा लिखते हैं बेटे, और इमेजिनरी पार्ट ऑफ z को क्या लिखते हैं, साइन थीटा लिखते हैं ना, ये वाले पार्ट को बोलते हैं। और जब वो ऐसा लिखते थे कैसे, z बराबर x प्लस आई वाई, तो भी याद होगा कि रियल पार्ट ऑफ z क्या कहलाता था, x, पीछे मैं बता चुका हूँ, और इमेजिनरी पार्ट ऑफ z क्या कहलाता था, y कहलाता था। कोई दिक्कत तो नहीं। तो इसका आंसर कितना आ गया है, कॉस थीटा।
कोई दिक्कत तो नहीं। तो ये तरीका था euler form को और polar representation के कॉम्बिनेशन से बना एक क्वेश्चन। और जो हमने लास्ट सेशन में एक क्वेश्चन किया था, ये रहा वो क्वेश्चन दिख रहा है, इसको भी हमने शॉर्टेस्ट वे में निकाल दिया, किसकी मदद से, by the help of Euler form. तो भूलिएगा नहीं कि किस तरीके से वर्क करता है, ठीक। अब मैं आपको एक चीज़ और याद दिला दूं, क्या क्या हमने देखा। हमने देखा कि किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर z को जो कि कोऑर्डिनेट में x कॉमा y के रूप में लिखा जाता है, इसको किस रूप में लिखते हैं हम, x प्लस आई वाई, ठीक। किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर z को अब कैसे लिखा जाता है, r और थीटा की मदद से, यानी कि इसको यदि मैं लिखूंगा तो क्या लिखूंगा, r कॉमन लूंगा, cos theta plus i sine theta, इतनी बात समझ में आ गई, कोई दिक्कत तो नहीं। और तीसरा तरीका क्या थीटा, z बराबर यहाँ पे क्या लिखा जाता है, मॉड z और e की पावर क्या लिखते हैं हम, आई थीटा। तो याद होगा सर इसको कौन सा फॉर्म कहते हैं, इसको सॉरी इसको हम बोलते हैं कौन सा, cartesian form. ये कहलाता है cartesian form, ये कहलाता है polar form, और ये आपका क्या कहलाता है, यूलर्स फॉर्म। तो किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर को लिखने के हमारे पास बेसिकली कितने तरीके होते हैं, तीन तरीके होते हैं। किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर को लिखने के हमारे पास तीन तरीके होते हैं। यानी कि यदि किसी ने बोला कि आयोटा, तो आयोटा को यदि मुझे cartesian form में लिखना है तो मैं कैसे लिखूंगा, जीरो प्लस वन आयोटा, पहली चीज। यदि किसी ने बोला कि भैया इसको आप किस फॉर्म में लिख के दिखा दीजिए, polar form में, तो मैं लिखूंगा one times cos pi by two plus i sine pi by two, ठीक, इस पे हमने बात करी पीछे। और यदि किसी ने बोला भैया इसको euler form में लिख के दिखा दीजिए, तो मैं इसको कैसे लिखूंगा, वन इंटू ई की power i pi by two. बात समझ में आई। इस एक नंबर आयोटा को इन तीन तरीकों से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। One is Cartesian form, then polar form and then we have Euler form. तो ये सारे फॉर्म्स यदि आपको याद रह पाएंगे तो अच्छा है, आप चीज़ों को सीख पाएंगे, वरना आप दिक्कत में फंस जाएंगे, कोई दिक्कत तो नहीं। तो आज के लिए बस अभी फिलहाल हम इतना ही करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम आगे के क्वेश्चंस पे बात करेंगे, ठीक। अभी के लिए इतना ही, और याद से सब्सक्राइब करना ना भूलिए, शेयर करना ना भूलिए और लाइक करना ना भूलिए। चलिए, थैंक यू।